हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 17 अप्रैल। 17 अप्रैल से जितने भी current affairs के क्वेश्चन बनते सारे इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं और इन सारे क्वेश्चन को विद डिटेल और कंप्लीटली हम मैप के साथ डिस्कस करेंगे। और सबसे पहले देखते हैं कल का जो क्वेश्चन पूछा था आपसे कि हाल ही में भारत में covid-19 वैक्सीन प्राप्त करने वाले भारत के पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो ये बने हैं मनीष कुमार। सभी बच्चों ने इसका सही जवाब दिया है। ये कौन बने हैं दोस्तों? मनीष कुमार। और साथ ही यहाँ पे मैंने आपसे पूछा था कि अभियान को शुरू कब किया गया था, तो इस अभियान को शुरू किया गया था 16 जनवरी को, ये आपको याद रखना है। और ये जो मनीष कुमार है ये दिल्ली एम्स के सफाई कर्मचारी है। अब स्टार्ट करते हैं कल के क्वेश्चन का रिवीजन। समुद्री उत्पादों की खरीदी और बिक्री ई क्षमता पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया है दोस्तों पीयूष गोयल ने। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन 4। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैगजीन ने 2010 के दशक का सर्वश्रेष्ठ वनडे क्रिकेटर किसे चुना है? ये चुना है विराट कोहली को। यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन 4। 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किस सुप्रसिद्ध इतिहासकार का हाल ही में निधन हो गया है? तो ये कौन है? योगेश प्रवीण। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन 1। हाल ही में किसने मानसिक स्वास्थ्य पर आधारित एक डिजिटल प्लेटफॉर्म मानस लॉन्च किया है? तो ये दोस्तों किसने लॉन्च किया है? के विजय राघवन ने। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन 2। यहाँ पे क्वेश्चन है कि वित्त क्षेत्र के लिए जलवायु परिवर्तन कानून लाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो ये बन गया दोस्तों न्यूजीलैंड। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option third. E commerce company Flipkart ने भारत के सबसे बड़े गोदामों का निर्माण करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया है इन्होंने अडानी ग्रुप के साथ। फ्लिपकार्ट ने किसके साथ समझौता किया है? अडानी ग्रुप के साथ। क्वेश्चन है, बोहाग बिहू पर्व किस राज्य में मनाया गया है? तो ये मनाया गया है दोस्तों असम राज्य में। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन 4। विश्व कला दिवस मतलब वर्ल्ड आर्ट डे कब मनाया गया है? ये मनाया गया है 15 अप्रैल को। तो AIBA युवा पुरुष महिला विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ हो रहा है? तो इसका आयोजन हो रहा है दोस्तों पोलैंड में। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन 1। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है, सर रिचर्ड हैंडली अवार्ड से किस क्रिकेटर को सम्मानित किया है? तो ये सम्मानित किया है केन विलियमसन को। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन 2। और जितने भी लोग देख रहे हैं दोस्तों इस वीडियो को जरूर लाइक कर दे, आपकी एक एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के current affairs. तो पहला क्वेश्चन आता है आज का, हाल ही में अमेरिका ने किस देश से पूर्ण सैन्य वापसी की घोषणा की है? तो ये कौन सा देश है? अफगानिस्तान है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड अफगानिस्तान। यहाँ पे दोस्तों बात हो रही थी अफगानिस्तान की, तो इसकी जो राजधानी है वो क्या है? काबुल। और यहाँ की मुद्रा अफगानी है और यहाँ की संसद का नाम क्या है? तो सोरा है। और वर्तमान में अफगानिस्तान के जो राष्ट्रपति है वो कौन है? अशरफ गनी। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये है अशरफ गनी। ये दोस्तों अफगानिस्तान लिखा है, यहाँ पे मिस प्रिंट हो गया है, तो आपको याद क्या रखना है, अफगानिस्तान के जो राष्ट्रपति है वो अशरफ गनी है। और यहाँ की संसद, ये काफी बार क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में कि अफगानिस्तान की संसद का नाम क्या है, तो ये सोरा है। 16 अप्रैल 2021 को विश्व आवाज दिवस मनाया गया है और इस वर्ष की जो थीम है वो क्या है ये आपको बताना है। तो इस वर्ष की जो थीम है दोस्तों वो है वन वर्ल्ड मेनी वॉइस। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। और इस दिवस को मनाने का उद्देश्य जान लेते हैं तो ये दुनिया भर में लोगों के रोजमर्रा के जीवन में आवाज की महत्व पर रोशनी डालना और आवाज संवाद का एक सशक्त माध्यम है। तो इसी के कारण हम 16 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष वर्ल्ड वॉइस डे मनाते हैं। और कई जगह पर इस दिन E N T ear nose throat विभाग विभाग द्वारा आवाज से संबंधित बीमारियों की मुफ्त जांच की जाती है। और यह दिन लोगों को आनंद व्यवसाय के लिए अपनी आवाज का उपयोग करने हेतु प्रोत्साहित करता है। और यहाँ पे हम देख लेते हैं इस वर्ष की जो थीम है वो क्या है, वन वर्ल्ड मेनी वॉइसेस। तो आपको याद रखना है 16 अप्रैल 2021 को विश्व आवाज दिवस मनाया गया है और इसकी थीम है वन वर्ल्ड मेनी वॉइस। यहाँ पे क्वेश्चन है, हाल ही में जारी किए गए आईसीसी पुरुष वनडे रैंकिंग में पहले स्थान पर कौन रहे हैं? तो ये रहे दोस्तों बाबर आजम। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है बाबर आजम। यह रैंकिंग खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस के अनुसार पॉइंट्स बेस्ड सिस्टम के जरिए दी जाती है। पाकिस्तान के क्रिकेटर कप्तान बाबर आजम को ओडीआई रैंकिंग में 865 पॉइंट मिले और इसी के साथ ये दोस्तों पहले पायदान पर है। और भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली को आठ सौ सत्तावन पॉइंट मिले, इसी के साथ ये दूसरे पायदान पर है। और भारत के रोहित शर्मा को 825 पॉइंट मिले, इसी के साथ ये तीसरे स्थान पर है। तो आपको यहाँ पे याद रखना है आईसीसी पुरुष वनडे रैंकिंग में पहले स्थान पर पाकिस्तान के बाबर आजम हैं। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर डेली क्यूजेस किए जाते हैं, यदि आपने अभी इसे ज्वाइन नहीं किया है तो इसे भी ज्वाइन कर ले, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और साथ ही आपको मैं बता देता हूँ कि अप्रैल से 15 अप्रैल का नेशनल करंट अफेयर का रिवीजन किया है, यदि आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो इसे भी देख ले, इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर करें और अभी आप चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्लाउड जोसेफ किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों हैती के। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, ये है दोस्तों क्लाउड जेसोप। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं हैती देश की, तो ये दोस्तों स्थित है अरेबियन सी में और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी एग्जैक्ट लोकेशन।
और हैती की जो राजधानी है पोर्ट औ प्रिंस है। यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों हैती देश की, तो इसकी राजधानी क्या है? पोर्ट औ प्रिंस है और मुद्रा है गोर्दे और राष्ट्रपति जोवेनेल मोइसे है। तो ये है दोस्तों जोवेनेल मोइसे और प्रधानमंत्री बने हैं क्लाउड जोसेफ। ये आप देख सकते हैं, ये है क्लाउड जोसेफ। क्वेश्चन है कि भारत ने गगनयान मिशन पर सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया है France के साथ। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। तो भारत के पहले मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन गगनयान में सहयोग के लिए इसरो और France की अंतरिक्ष एजेंसी ने एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है। France की अंतरिक्ष एजेंसी सेंटर नेशनल डी स्पेटियल्स भारत के गगनयान मिशन में मदद करेगा। यहाँ पे बात है दोस्तों France की, तो ये यूरोप महाद्वीप में स्थित और France की राजधानी Paris है और यहाँ की करेंसी यूरो है और वर्तमान में प्रधानमंत्री जिन कास्टेक्स है। ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। तो भारत ने गगनयान मिशन पर सहयोग के लिए France से समझौता किया है। हाल ही में जारी किए गए समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर है? तो भारत का स्थान है दोस्तों उनाचासवां। राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। तो इसमें भारत का स्थान कौन सा हो गया? उनाचासवां। यहाँ पे हम बात करें इस सूचकांक में शीर्ष पांच देश की, जो कि स्वीडन है प्रथम स्थान पर और अमेरिका दूसरे स्थान पर, स्पेन तीसरे स्थान पर, ऑस्ट्रेलिया चौथे स्थान पर और हांगकांग पांचवें स्थान पर है। इस सूचकांक में बुरुंडी सबसे निचले 120वें स्थान पर है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन है कि हाल ही में जीवीजी कृष्णमूर्ति का निधन हो गया है, वे कौन थे? तो ये थे दोस्तों पूर्व चुनाव आयुक्त। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू, ये है जीवीजी कृष्णमूर्ति। यहाँ पे बात हो रही थी दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त की, तो वर्तमान में मतलब हाल ही में 24वें मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं सुशील चंद्रा। ये आप देख सकते हैं, ये है दोस्तों सुशील चंद्रा। और भारत में मुख्य निर्वाचन आयुक्त की जो नियुक्ति करता है वो कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं। संविधान के भाग 15 में निर्वाचन आयोग के बारे में बताया गया है और साथ ही संविधान का अनुच्छेद 324 इलेक्शन कमीशन के बारे में बता। और इस आयोग की जो स्थापना है वो 25 जनवरी 1950 को की गई थी और भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है जीवीजी कृष्णमूर्ति का निधन हो गया है, ये पूर्व चुनाव आयुक्त थे। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हाल ही में स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन 2021 रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? तो इस रिपोर्ट को जारी किया है यूएनएफपीए ने, मतलब यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड ने। तो राइट आंसर है ऑप्शन फोर।
State of world population report 2021 UNFPA यानी यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड द्वारा जारी की गई है। यूएनएफपीए संयुक्त राष्ट्र की यौन और प्रजनन स्वास्थ्य एजेंसी। और state of world population report 2021 में इसकी जो थीम है वो है my body is my own, my body is my own. ये आपको याद रखना है कि स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन 2021 रिपोर्ट को यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड ने जारी किया है। क्वेश्चन है कि हाल ही में मैकडी इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये बनाया है दोस्तों दोस्तों rashmika mandana को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन थर्ड। ये देख सकते हो दोस्तों, ये है रश्मि मांडना। और हाल ही में दोस्तों वीवो के जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वो कौन बने हैं? विराट कोहली बने। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा मुफ्त व्यापार समझौता आरसीईपी को लागू करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये देश बन गया दोस्तों सिंगापुर। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। यहाँ पे बात हो रही है आरसीईपी की, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है वो है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी इसका मतलब है। आरसीईपी एक बहुराष्ट्रीय व्यापार समझौता है जिसमें 10 आसियान अर्थव्यवस्थाओं के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान, न्यूजीलैंड और दक्षिण कोरिया शामिल है। और यहाँ पर बात हो रही है दोस्तों सिंगापुर की, और आप देख सकते हो दोस्तों ये है हमारा देश भारत जो कि एशियाई महाद्वीप में स्थित है। और साथ ही आप यहाँ से देख सकते हो सिंगापुर की लोकेशन जो कि एशियाई महाद्वीप में स्थित है। तो ये आप देख सकते हैं ये दोनों की लोकेशन। यहाँ पे बात हो रही है दोस्तों सिंगापुर की, तो ये एशिया महाद्वीप में स्थित है और इसकी जो राजधानी है वो सिंगापुर सिटी है। सिंगापुर की करेंसी की बात करें तो ये सिंगापुर डॉलर है और राष्ट्रपति हलीमा याकूब है और प्रधानमंत्री ली सिन लंग है, ये आपको याद रखना। तो सबसे बड़ा मुफ्त व्यापार समझौता आरसीईपी को लागू करने वाला पहला देश बन गया है सिंगापुर। और दोस्तों वीडियो को जल्दी से लाइक जरूर कर दे और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर जरूर करें। और आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका जवाब आपको देना है और साथ ही बताना है दोस्तों आपको कि महिंद्रा लिमिटेड के संस्थापक कौन हैं। और आपको वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले। Thank you so much guys for watching this video.